पानी उनी सब चढ़ रहा है पलानी झोपड़ी में।
तो सरकार तो जनता का बुड़बक समझ ही रहा है।
हाँ छः हज़ार देता है।
एगो झोपड़ी बनाने में बीस हजार रुपया ना
है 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 बीस हजार। आ जब मकान बनाने के लिए एक लाख मिल रहा है वही में घूसे खा जा रहा है।
कितना घूस ले रहा है?
कोई कमी है कितना ले रहा है।
पानी कहाँ तक चला गया?
पूरा हाल है पूरा भरा पड़ा है पानी पूरा एकदम भरा पड़ा है भैया।
पानी पूरा भर गया। कि ये क्षेत्र दानापुर के अंतर्गत भी आता है और दानापुर से कभी लालू प्रसाद यादव मुख्यमंत्री बने थे यहाँ से चुनाव जीत करके। लेकिन देखिए कि दानापुर की स्थिति जस की तस से कब से मांग हो रही है। गंगा जो है अपने खतरों के निशान से ऊपर बह रही है। ये आप गंगा नदी देख रहे हैं और देखिए कि कैसे जो है नाव एक अब आवागमन का साधन बन गया है। लेकिन जो क्षेत्र के लोग हैं उनका कहना है कि आप दियर में जाइए, दियर में जाइएगा तब आपको पूरा जो है समस्या पता चलेगा। लेकिन आप देख लीजिए कि ये बहुत सालों के बाद जो है पानी का ये उफान जो है वो गंगा में देखने को मिल रहा है। और यहाँ देखिए कि लोग जो हैं गंगा के उस पार से आ रहे हैं और पटना के इलाका में ये लोग जा रहे हैं अपना रोजी रोटी के लिए। यहाँ पर देखिए कि भाई साहब हैं अपना मोटरसाइकिल जो है उसी पर नाव पे लाद करके ला रहे हैं। किस गांव से पता करते हैं। क्या नाम हुआ अभी आपका?
विनोद राय।
विनोद राय जी, क्या समस्या आ गई है उधर? पानी कहाँ तक चला गया?
बुरा हाल है पूरा भरा पड़ा है पानी पूरा एकदम भरा पड़ा है भैया।
पानी पूरा भर गया, पूरा पानी भर गया। क्या क्या दिक्कत हो रहा है
बहुत दिक्कत हो रहा है आना जाना में बहुत दिक्कत हो रहा है भाई साहब।
आप लोग का? जो पशु वशु था
बहुत दिक्कत हो रहा है।
तो देखिए कि
एक चारों तरफ भरा हुआ है पानी ना
हाँ इस बार ज्यादा उफान पर गंगा लग रही है कि हर बार ऐसी रहता है,
इसमें लग रहा हाँ। हर बार रहा था इस बार थोड़ा ज़्यादा हो रहा है ज़्यादा।
इस बार ज्यादा है। तो देखिए कि आप पानी का उफान देख सकते हैं। देखिए कि पानी जो है कितने स्पीड में जो है बह रही है। और यहाँ और लोग हैं, देखिए कि बहुत लोग का दूध दूध का भी काम जो है इधर ही होता है।
चलो चलो भैया चलो
क्या नाम हुआ भैया आपका?
मुकेश कुमार
क्या समस्या आ रही? कौन गांव से हैं?
बिशनपुर से।
बिशुनपुर से हैं। वहाँ भी पानी भर गया है।
हम्म
यहाँ शहर में रोजी रोटी के लिए।
हम्म।
ये सब दूध लेके जा रहा है कि कैसे दस रुपया होगा बाल बच्चा ये खाएगा।
आपका कौन सा गांव है?
पानापुर पुरानी।
पुरानी पानापुर है।
हाँ।
आपको भी वही दिक्कत?
हाँ।
क्या क्या दिक्कत आ रही है? क्या क्या झोपड़ी उपड़ी बचा कि बह गया?
नया पानी उनी सब चढ़ रहा है पलानी झोपड़ी में।
हाँ, एक झोपड़ी बनाने में कितना खर्च करते हैं?
हाँ। हज़ार रुपया दो हज़ार खर्चा करता है।
एक झोपड़ी बनाने में?
हाँ बाँस महँगा है सौ डेढ़ डेढ़ सौ दो दो सौ देता है।
बाँस से लेकर जलासी तक तार तक रस्सी तक सब तो महंगे हैं।
हाँ, तो उसको बनाने में उसको आ, सरकार देती तो छह हजार रुपया है बस।
तो सरकार तो जनता का बुड़बक समझ ही रहा है।
हाँ छः हज़ार देता है।
हाँ, एगो झोपड़ी बनाने में बीस हजार रुपया ना
छः हज़ार रुपया मिलता है।
है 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 बीस हजार। आ जब मकान बनाने के लिए एक लाख मिल रहा है वही में घूसे खा जा रहा है।
कितना घूस ले रहा है?
कोई कमी है कितना ले रहा है।
आपका कौन सा गांव है?
हम ही लोग का पुरानी पानापुर है और कहाँ है?
पुरानी पानापुर है। अच्छा, एक चीज और बताइए भैया कि आ, आप लोग के यहाँ चारा उरा का क्या सिस्टम है?
बोलिए।
पशु को कुछ मिल रहा है?
नहीं चारा नहीं मिलता है पशु के।
नहीं, अभी कुछ नहीं।
नहीं कुछ नहीं मिला है।
पशु के नहीं मिलता है चारा।
तो आप लोग को पूरा परिवार लेकर के दियर के शहर में आना पड़ेगा,
तो पानी ज़्यादा होगा तो आवे पड़ेगा।
पूरा परिवार लेकर के।
अब क्या करेगा।
अब फिर बसिएगा, तीन महीना बाद फिर बसिएगा वहाँ, तो फिर बसिएगा तो कितना पैसा खर्चा होगा?
हाँ हाँ। तो वह अपन साफ़ सुथरा कऽ के अपन खर्चा कऽ के रहेगा।
एक जगह आप अस्थिर रहिएगा तब ना बात करेंगे। अच्छा बात बोल रहे हैं लेकिन इधर उधर भाग जा रहे हैं। कह रहे सीओ वो गया है उस साइड, अंचला अधिकारी।
नहीं नहीं देखे हैं सर जी, नहीं देखे हैं।
हाँ? अच्छा, आप नाव चलाने का काम करते हैं, तो ऐसा कोई गांव है जहां आप लोग का नाव नहीं जा रहा, आदमी कुछ फंसा उसा है?
हाँ सर जी, नहीं अभी ऐसा गांव नहीं है।
अभी ऐसा गांव नहीं ना है, लेकिन आ सकता है क्या ऐसा?
ना ऐसा गांव।
हो सकता है।
हाँ आ ही सकता है, हो ही सकता है सर जी, हो ही सकता है, काहे नहीं होगा।
हाँ हाँ,
देखिए तार फंस गया।
देखिए कि भैया हैं, क्या नाम बताया भैया?
उपेंद्र यादव।
उपेंद्र यादव जी हैं। कहना है कि इस बार जो है और हालात खराब है, ऐसे तो हर साल इन लोगों को ये समस्या झेलना पड़ता है, लेकिन इस बार ज़्यादा ही जो है स्थिति खराब है और हर बार हर बार इन लोग को मात्र छः हज़ार रुपया मिलता है। लेकिन भैया का कहना है कि एक झोपड़ी बनाने में बीस हज़ार रुपया लग जाता है और सरकार हम लोग को मात्र छः हज़ार रुपया देती है। आपको बता दें कि ये क्षेत्र दानापुर के अंतर्गत भी आता है और दानापुर से कभी लालू प्रसाद यादव मुख्यमंत्री बने थे, यहाँ से चुनाव जीत करके। लेकिन देखिए कि दानापुर की स्थिति जस की तस है। कब से मांग हो रही है पक्का पक्का पुल का कब से मांग हो रहा है?
ये हो गया बीस साल, पंद्रह साल बीस साल से मांगते हुए अभी तक ले नहीं मिला है।
तो अब तो रीतलाल यादव जी बन गए विधायक,
अब देखिए अब सरकार बने तब मिलेगा कि नहीं मिलेगा, अब वह सर लोग के हाथ में ना है।
उम्मीद है।
वो तो उम्मीद तो है ही है ऐसे। अब
अब तो पथ निर्माण बन गए हैं तेजस्वी यादव, क्या उम्मीद लगता है?
अब उनको अब वह न बताएंगे, अब उम्मीद तो है ही है उनसे।
देखिए कि उनसे उम्मीद बनाए हुए हैं, लेकिन ये बार बार चुनावी मुद्दा बनता है, लेकिन कोई यहाँ पर देता नहीं। लेकिन जो लोग हैं उनकी समस्या को आप समझिए, मजबूरन में इनको जो है हर साल जो है इस स्थिति से गुजरना होता है। अगर शायद पुल रहता तो इनको ये समस्या नहीं होती। उसके अलावा यहाँ देखिए, चाहे यंग हो चाहे बूढ़े लोग हों, सभी लोग देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए कि सभी लोग जो है अपना काम करने, वो जो आप देख रहे हैं वो क्षेत्र, वो दियर का क्षेत्र है और ये पटना है और यहाँ पर ये लोग अपना दूध का जो है काम करने यहाँ पहुँचे हैं। लेकिन पहली बार गंगा का उफान जो है इतना आया है। ऐसे तो हर साल पानी आती है, लेकिन इस बार कुछ ज़्यादा ही गति में जो है वो पानी बह रही है। फिलहाल Janta Junction आप देख रहे हैं, हम लोग दियर भी चलेंगे और दियर का आगे का रिपोर्ट हम आपको आने वाले दिनों में ज़रूर दिखाएंगे। फिलहाल मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।